हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा वीरवार को सोनीपत पहुंचे। इस दौरान उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कांग्रेस को जमकर निशाने पर लेते हुए कहा कि कांग्रेस देश में सौ का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाई और हरियाणा में कांग्रेस का अस्तित्व अब धीरे धीरे समाप्त हो रहा है। पिता पुत्र की पार्टी बन गई है। उन्होंने कहा कि अब हालात ऐसे बन रहे हैं कि जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी में बहुत सारे नेताओं में आपसी तालमेल नहीं है और कई गुट बने हुए हैं जो खुद ही पार्टी को तोड़ने में जुटे हुए हैं। गंगवा के प्रेस कॉन्फ्रेंस में और क्या कुछ कहा गया, ये भी सुनते हैं।
पार्टी वो जिसने इस देश के ऊपर लगभग 50 साल से ज़्यादा तक राज किया और दो बार लगातार सत्ता से बाहर रहने के बाद भी तीसरी बार में वो सौ का आंकड़ा नहीं छू पाए, निन्यानवे पर ही वो अटक गए। और इसमें भी अगर वो खुश है तो अच्छी बात है, वो खुश रहे। जहाँ तक हरियाणा की बात है, हरियाणा के अंदर कांग्रेस पार्टी केवल और केवल पिता पुत्र की पार्टी बन के रह गई है और आज उनके अनेक जो सीनियर नेता है वो कांग्रेस पार्टी छोड़ के जा रहे हैं और अलग अलग गुटों में बटी हुई है। मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी के साथ हमें लड़ने की जरूरत नहीं है। कांग्रेस पार्टी तो इनके जो गुट अलग अलग बने हुए हैं वो एक दूसरे को निपटाने का काम कर देंगे। हमने तो जो 10 साल तक जिस ट्रांसपेरेंसी के साथ जो सरकार देने का काम किया है, जिस हरियाणा एक हरियाणवी एक का नारा देकर के समान विकास कराने का काम किया है, उसको लेकर के जनता में जाएंगे। और मुझे पूरा विश्वास है जिस तरीके का आज माहौल है पूरे प्रदेश के अंदर, निश्चित तौर पर आने वाले अक्टूबर के अंदर नायब सैनी जी के नेतृत्व के अंदर पूर्ण बहुमत की सरकार, पिछली बार तो कुछ कमी रह गई थी, इस बार पूर्ण बहुमत की सरकार हम बनाएंगे।
कांग्रेस ने अभी जो है जिस प्रकार से बीजेपी ने अपना नया चेहरा सीएम।
देखिए, जहां तक कांग्रेस की बात है, सीएम डिक्लेयर करने की बात है, वो तो जब करेंगे जब उनका कोई उनके पास नंबर होंगे, एमएलएज होंगे, और उनके तो आज एक नहीं कई कई सीएम अपने आप में दावेदार हैं। और मैंने जैसे पहले कहा कि कांग्रेस गुटों में बटी हुई है। इस चुनाव के अंदर भी अगर लोकसभा की भी अगर हम बात करें, जो पांच सीटों की आप कह रहे हैं, तो जिस तरीके से उन्होंने एक भ्रमजाल फैलाने का काम किया, राहुल गांधी ने जी ने जो संविधान की पत्रिका हाथ में लेकर के और उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को 400 सीट किस लिए चाहिए, सरकार तो दो सौ बहत्तर में बनती है, ये 400 सीट लेकर के संविधान को बदलने का काम करेंगे। इस तरीके का संविधान की पत्रिका हाथ में लेकर के उन्होंने प्रचार प्रसार करने का काम किया। कहीं न कहीं वो लोगों को में जो है वो डेंट डालने का काम किया। उन लोगों ने इस टाइप की बात की जिन्होंने अपने समय के अंदर संविधान की धज्जियां उड़ाने का काम किया। याद है लोगों को कांग्रेस का राज जो उन्नीस सौ पचहत्तर के अंदर था, किस तरीके से देश के अंदर इमरजेंसी लगा करके और जो जुल्म और जातियां करने का काम किया, शायद अंग्रेजों के समय में भी उन्होंने भी इतने जुल्म और जातियां नहीं की थी। अब हमारा जो कार्यकर्ता है वो गांव के अंदर भी, शहर के अंदर भी वार्ड स्तर पर जाकर के उनकी पोल खोलने का काम कर रहा है। लोगों के अब समझ में आ गई है और निश्चित तौर पर आने वाले समय के अंदर पूर्ण बहुमत की सरकार हम बनाएंगे।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।